हाय गाइस, आज हम बात करने वाले हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जीवन परिचय। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित महू में हुआ था, जिसका नाम आज बदलकर डॉक्टर अंबेडकर नगर रख दिया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जन्म 14 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जाति से दलित थे। उनकी जाति को अछूत जाति माना जाता था, इसलिए उनका बचपन बहुत ही मुश्किलों में व्यतीत हुआ था। उनके पिता मुंबई शहर के एक ऐसे मकान में रहने गए जहां एक ही कमरे में पहले से बेहद गरीब लोग रहते थे। जब उनके पिता सोते थे वह दीपक की हल्की सी रोशनी में पढ़ते थे। भीमराव अंबेडकर संस्कृत पढ़ने के इच्छुक थे, परंतु छुआछूत की प्रथा के अनुसार और निम्न जाति के होने के कारण वे संस्कृत नहीं पढ़ सके थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 1907 में मैट्रिक पास करने के बाद एली सिस्टम कॉलेज में 1912 में ग्रेजुएट हुए। 1913 और 1915 प्राचीन भारत व्यापार पर एक शोध प्रबंध लिखा था। अंबेडकर ने 1915 में कोलंबिया विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में एमए की शिक्षा ली। 1917 में पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर ली। 1917 में लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में उन्होंने दाखिला लिया, लेकिन साधन के कारण वह अपनी शिक्षा पूरी नहीं कर पाए। कुछ समय बाद लंदन जाकर अधूरी पढ़ाई पूरी की। भीमराव अंबेडकर जीवनी कुल 64 विषयों में मास्टर थे। नौ भाषाओं में जानकार थे। विश्व के सभी धर्मों के रूप में पढ़ाई की थी। कोलंबिया विश्वविद्यालय में छात्र के रूप में अंबेडकर 1915 से 1917 में 22 वर्ष की आयु में संयुक्त राज्य अमेरिका चले गए। बाबा साहेब समाज सुधारक होने के साथ साथ लेखक भी थे। उन्होंने कई पुस्तकें लिखी। भारत का राष्ट्रीय अंश, भारत में जातीय और उनका मशीनीकरण, भारत में लघु कृषि और उनके उपचार, मूल नायक, जनता, पाकिस्तान पर विचार इत्यादि पुस्तकें लिखी। Bharat Ratan डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पास बत्तीस डिग्रियों के साथ साथ वह नौ भाषाओं के जानकार भी थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इतनी असमानताओं का सामना करने के बाद सामाजिक सुधार का मोर्चा उठाया। अंबेडकर जी ने ऑल इंडिया क्लासेज एसोसिएशन का संगठन किया। सन 1932 में पुणे समझौते में गांधी और अंबेडकर आपसी विचार विमर्श के बाद एक मार्गदर्शन पर सहमत हुए। सन उन्नीस अंबेडकर भारत सरकार के कानून मंत्री बने। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर गांधी जी और कांग्रेस के उग्र आलोचक हैं। 1936 में बाबा साहेब जी ने स्वतंत्र मजदूर पार्टी का गठन किया। उन्नीस सौ सैंतीस में केंद्रीय विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी को 15 सीट जीत मिली। अंबेडकर जी को रक्षा सलाहकार कमेटी में रखा गया। वह वाइसराय एग्जीक्यूटिव परिषद में लेबर का मंत्री बनाया गया था। बाबा साहेब आज़ाद भारत के पहले लौह मंत्री भी बने थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की स्मारक दिल्ली स्थित उनके घर 26 अलीपुर रोड में स्थित की गई है। अंबेडकर जयंती पर सार्वजनिक अवकाश रखा जाता है। 1990 में उन्हें मरणोपरांत भारत के सर्व सर्वोच्च नागरिक सम्मान Bharat Ratan से सम्मानित किया गया है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe my channel.